अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Home Cooking Zaika. आज हम Tawe Ki Phal बनाएंगे। बैंगलोरियन स्ट्रीट रेसिपी है। लोग इसे बहुत ज़्यादा पसंद से खाते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार होती है। इसको हम अपने तरीके से बनाकर आपको दिखाते हैं। चलिए इसको हम बनाना शुरू करेंगे। स्टोव पे हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखा है। इसमें हमने 2 टेबलस्पून ऑयल को डाल दिया है। अब हम यहाँ पे फाल को डालेंगे। हमने यहाँ पे 500 ग्राम रेड मीट लिया है। आप इस तरीके के पीसेस कटवा लें। सारे फाल को हम इस कढ़ाई में ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून हम इसमें नमक को ऐड करेंगे और साथ ही हाफ टी स्पून सफ़ेद मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। एक बड़ा टेबल स्पून हम इसमें दही को ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इससे क्या होगा, हमारी फाल जूसी भी हो जाएगी और हम इसको थोड़ी देर पकाएंगे जिससे ये अच्छे से टेंडर भी हो जाएगी। हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून वाइट सिरका ऐड करेंगे और इसको ढक के हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। देखिए, हमने इसको थोड़ी देर ढक के पकाया है। इसमें हमने कोई पानी नहीं ऐड किया है, इसी का जूस है ये पूरा। तो सारे पानी को हम अच्छे से ड्राई कर लेंगे। देखिए, ये अच्छे से सूख चुका है। स्टोव की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक बाउल हमने यहाँ पे लिया है। ये है 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई धनिया, हाफ टी स्पून नमक, 2 pinch food red colour, half tablespoon हल्दी, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर। इन सबको हम इस बाउल में डाल देंगे। हाफ टी स्पून चाट मसाला, 1 बड़ा टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, 1 टेबलस्पून अदरक पेस्ट, 1 टेबलस्पून लहसुन पेस्ट लिया है, 1 टेबलस्पून हमने ऑयल लिया है। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। एक फाल की हम पीस को उठाएंगे और हाथों की मदद से इस तरीके से हम मसाले को लगाएंगे। इस तरीके से लगाएंगे तो ये अच्छे से कोट भी हो जाएगा, मसाला अच्छा भी लग जाएगा। देखिए, इस तरीके से हम चारों तरफ से इसको लगाएंगे और साइड में रखते जाएंगे। फिर से एक पीस मैं आपको मैं मसाला लगा के दिखाऊंगी।
देखिए इस तरीके से फर्स्ट लगा लें और टर्न करके पीछे भी इस तरीके से आप मसाले को लगा लें। सारे फाल को इसी तरीके से आप मसाला लगा लें। सारे पीसेस को हमने मसाला लगा लिया है। इसको हम आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। Tawe Ki Phal है तो तवे में ही हम इसको फ्राई करेंगे। 2-3 टेबलस्पून हमने ऑयल को गर्म होने के लिए रखा था। इसमें हम थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे, इससे इसका टेस्ट और भी मज़ेदार हो जाता है। अब हम एक एक पीस उठा के इस तवे में रखते जाएंगे। देखिए हमने इतने पीस यहाँ पे डाला है। इसको थोड़ी देर हम पकने के लिए रख देंगे। एक साइड अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद ही हम इसको टर्न करेंगे। देखिए एक साइड अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको टर्न कर लेंगे। गोश्त हमारा पहले से ही टेंडर हो चुका है। अब हम इसको क्रिस्पी करना है। दोनों साइड हमें इसी तरीके से पका लेंगे। देखिए दोनों साइड अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे। देखिए हमारी मज़ेदार फाल यहाँ पे बनके तैयार है। सारे पीसेस को आप इसी तरीके से फ्राई कर लें। देखिए हमारी मज़ेदार फाल यहाँ पे बनके तैयार है। इसके ऊपर हम एक सारे नींबू का रस को डाल देंगे। नींबू के रस से ये और भी मज़ेदार बन जाएगी। हमारी यम्मी यम्मी सी Tawe Ki Phal यहाँ पे बनके तैयार है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा आपको ये Tawe Ki Phal कैसे लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। रखिएगा जब तक अपना ख्याल, फिर मिलेंगे हम न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।